बिस्मिल्लाइ रह्मान रहीम, अस्सलाम उलेकुल नाजरीन, मैं हूँ बाबर हयाद और आप देख रहे हैं 24-7 उर्दु नीज़ पर बाबर हयाद शोग A very good morning to all of you और आज आपके सामने बाबर आजम और मैंने इसको cross इसलिए किया है, nothing harsh about team only पूरी team के लिए, पूरी पाकिस्तान की team की इस वक्त जो condition है और जो पाकिस्तान में, पाकिस्तान के cricket fans अपनी team के लिए जो जजबात रखते हैं, वो ही ये जजबात हैं We don't respect our team anymore इस तरह की performance के बाद, इस तरह की घटिया performance के बाद, जबके हमें शिकस्त देने वाली team USA जिसके बारे में बहुत सारे लोग कहते हैं कि जी उसको जितवाया गया, कुछ लोग तो दूसरी मुलकी एजन्सियों के ओपर भी बात कर रहे हैं, जी कि फलाने जितवा दि इनने साउथ अफरीका को गुजिश्टा रोज जो मैच हुआ है, सूपर एट का इफ्तताही, उसमें साउथ अफरीका वो अल्मोस्ट शिकस्त देने के करीब पहुंचा दिया था, शिकस्त के दहाने पे पहुंचा दिया था और उन्होंने साबित किया कि दे वर बैटर टी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप या वर्ल्ड कप या चैंपियन्स ट्रॉफी कोई तो जीत के लाएंगे ना यार, हमने अपना किंग बना लिया, पता नहीं क्या क्या बना लिया, और हमारे लिए ये है कि वो मसूफ हभी तक अमेरिका में गुमते पिर रहे हैं, होटल्स में ग मकाबला इंडिया के खिलाफ होने जा रहा है, अफगानिस्तान की टीम डे बाई डे इंप्रूफ कर रही है, हर वर्ल्ड कप में आपको पिछले वर्ल्ड कप से ज्यादा बेतर खेलती हुई नजर आ रही है, हाला कि हम से मकाबला करें, तो उनके पास 10% भी वो फिसिलिटी नहीं है, जो हमने इन अललों-तललों को दी हुई है, और उनको जो हमने इनको मौझें करवाई हुई है, वो उन बेचारों के पास 10% भी नहीं है, अपने मुलक में, ये अलग बात कि उनको IPL बगएरा खेलना मिल जाता है वो हमारे players को नहीं मौका मिलता है हमारे players वो उस बिचारे गाम में हमेशा उनकी जिंदगी गुजर जानी कि हम IPL नहीं खेल सकते तो हमें दो की जगा जो है वो तीन लीगें खेलने दे हमारे पैसे काम बनते हैं और ये और वो मतलब पैसा पैसा करती है और क्यों पैसे से तू ढरती है ये वाला हिसाब कताब है हमारी टीम तो हर वक्त पैसा पैसा करती है और पैसे के चकर में हार जाती है मतलब अक्सोस है बहुत सारा लेकिन आज 여기까지 क्यां इंडिया को शिकस्त देने में काम्याब हो जाएगा सबसे वड़ा सवाल अगर हो जाएगा तो क्यों और अगर नहीं होगा तो क्यों इसी वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ तो बात करते हैं पहले अफगानिस्तान वर्सिस इंडिया कितने मैचिस दोनों टीम है एक साथ खेल चुकी है तेरा टी-20 इंटरनाशनल और उन तेरा मैचिस में एक भी मैच अफगानिस्तान ने इंडिया को नहीं हराया तो बहुत भारी पलड़ा है इंडिया का और आपको पता है कि जब पाकिस्तान को शिकस दी थी इंडिया ने तो टफ टाइम जरूर दिया था पाकिस्तान को शिकस दी थी अफगानिस्तान ने पिछले वर्ल्ड कप में तो टफ टाइम जरूर दिया था इंडिया को बट हार ग और यहां पर यह मैच आज होने जा रहा है वहां पर जो पिछ है वो बैटिंग के लिए साथकार है और 200 प्लस भी इस T20 वर्ल्ड कप में यहां पर बन चुका है तो इस सूरत में हमें नमबर वान एक हाई स्कोरिंग मैच देखने को मिल सकता है इंडिया वर्सिस अफगानिस् और उसमें अफगानिस्तान इंडिया को कैसे शिकस्त दे सकता है उसके लिए सबसे पहले अफगानिस्तान को टॉस जीतना होगा नमबर वान टॉस जीतकर पहले उनको बैटिंग करनी होगी और बैटिंग के साथ साथ उनके टॉप आउडर को चलना पड़ेगा आपको मैं बता दू कि इस वक्त रह्मानुला गुर्बास जो हैं वो दुनिया के खतरनाक तरीन ओपनर के तौर पे सामने आए हैं और इस T20 वर्ल्ड कप में अभी तक वो हाइस्ट स्कोरर है यानि सबसे जदा उन्हें इस T20 वर्ल्ड कप में स्कोर बनाया और धडले की बैटिंग करते हैं बगएर खौफ के बैटिंग करते हैं सही मानों में चो अफगान नेशन को रिप्रेज். करती है बेखौफी निडर होना बगैर किसी खौफ के लड़ना वो वाली फीलिंग उन में आती है लेकिन उसमें बाद उकात आप मतलब तूमाच कर जाते हैं तूमाच कर जाते हैं और हर रोज आप काम्याब भी नहीं होते तो क्या आज रह्मानुला गुर्मास का दिन होगा उनकी रात होगी या नहीं होगी पाकिस्तान और इंडिया के महारी वक्त के मताबिक पाकिस्तान के महारी वक्त में मताबिक आज शाम साड़े साथ बजे और इंडियन टाइम के मताबिक साड़े आज बजे और वेस्ट इंडीज में ये डे मैच होगा तो जहां तक मौसम की बात है तो मौसम जो है वो आसम है उसमें कोई बारिश-वारिश का चक्कर नहीं है मैच होगा और पूरा होगा कोई बारिश के चांसेज नहीं है तो यह एक अच्छी चीज है जो के कमसकम आपको एक कम्प्रीट मैच देखने को मिल सकता है अब यह चीज हो जाए अगर वो टॉस जीत जाए पहले बैटिंग कर लें और उनका टॉप ओडर भी चल जाए और वो अगर इस पिच में 180-90 स्कोर भी करने में काम्याब हो जाए चलिए 200 प्लस नहीं भी करते 170-80 भी करने में काम्याब हो जाए तो देखने गिव टफ टाइम टू टीम इंडिया क्योंके इनकी जो स्पिन बालिंग है वो इस वक्त दुनिया की टॉप बालिंग में से एक है अगर टॉप वन नहीं है तो सेकंड नंबर पे तो अल्मोस्ट इनकी बालिंग आती है इनके पास मुझीब नहीं है लेकिन इनके पास नूर अहमद है जो कि एक बहुत बड़ा सीक्रेट वैपन साबित हो सकता है जो राशिद खान है राशिद करामाती खान उनको कहा जाता है अगर उनकी करामात चल गई इस मैच में और उनकी उंगलियां चल गई इस मैच में उनकी रिस्ट कलाई चल गई तो फिर मसला बन सकता है दो कलाई वाले बॉलर दोनों लेग स्पिनर उनके पास प्लस एक लेफ्ट आम स्पिनर मुहमद नभी की शकल में उनके पास सीमर्स फजल अक फारूकी इस वक्त सबसे ज़्यदा विक्टे हासिल करने वाले इस टी-20 वर्ल कप में बालर हैं बारा विक्टे ले चुके हैं तो टॉप विकेट टेकर टॉप रंगेटर दोनों अफगानिस्तान के पास किस टीम को हरा के आए हैं भाई दुनिया की तगडी टीम को हरा के आए हैं उसके हिस्से बखरे कर दी हैं उन्होंने केन विलियमसन की क्यादत में जो है वो टीम न्यूजिलैंड को एक शौकिंग किसम की डिफीट दे के वो पहुंचे हैं इस टीट्वांटी वोल्ल कॉप के सूपरेट मरहले में सेकेंड बेस्ट टीम आप सबकॉंटिनेंट विदाउट अनेड़ इंडिया के बाद इस वक्त दूसरे नंबर पर ये बेहतरीन टीम बनी हुई है पाकिस्तान को निकाल दें बड़े बेयाबरू होकर तेरे कूचे से हम निकले हम तो निकल गए बीच में से ठीक है और बेयाबरू होके निकले अब ये इन दोनों के उपर है कि ये किस तरह की क्रिकिट खेलती हैं दोनों हमारे हमसाए हैं एक हमारे आरक्राइवल हैं दूस करेंगे देखिए अफगानिस्तान विल ट्राइड लेवल बेस्ट तो विन दिस मैच उनको शायर इस से बड़ा मौका ना मिले भारत को शिकस्त देने के लिए क्योंकि बारत के अपने इश्यूस हैं उनकी टॉप अडर बैटिंग नहीं चल रही कप्तान विरात कोहली दोनों वर्ल कप में उनकी परफॉर्मेंस भी बाबर आजम की तरह डावा डोल है क्या वो परफॉर्म कर पाएंगे और फिर नीचे जो इनका मिडल ओर लोर मिडल ओर है उसमें प्रॉब्लम्स हैं उसमें शिवन दूबे हैं उसमें फिर आगे जो है वो आ जाते हैं आपके इनके वो भी परफॉर्म नहीं कर पा रहें उस तरह से मतलब इंडिया के साथ इंडिया की बैटिंग लाइन बहुत तगड़ी है क्लिक करें तो भाई फिर प्रॉब्लम बहुत बन जाएगा इनके लिए अगर टॉस नहीं जीते इंडिया टॉस जीती है और पहले बैटिंग करती है तो भाई इंडिया के लिए भी तगड़ा है इंडिया कभी भी इंडिया को टॉस जीत कर उनको पहले बैटिंग नहीं करवानी है यह मैं आपको बता हूँ कभी भी टॉस जीत कर उनको पहले बैटिंग नहीं करवानी खुद पहले बैटिंग करनी है विकास अफगानिस् की tough time दे सकता है इंडिया को उसकी वजाए यह कि जो टॉब और में आपको पता है कि रोहित शर्मा अंदर आती हुए बॉल के अगेंस्ट प्रॉब्लम का शिकार विराध कोली बाहर जाती हुए बॉल के अगेंस्ट प्रॉब्लम का शिकार यह लेकिन अफगानिस्तान का जो मिडल ओडर है वो थोड़ा ज्यादा वीक है गुलबदीन नाइब ठीक है अच्छा आके करते हैं लेकिन फिर भी मुझे लगता है कि वो थोड़ा ज्यादा वीक है एस कंपेर्टू टीम इंडिया टीम इंडिया की अगर मैं बात करूं दे आर मच बैटर टीम मच बैलेंस टीम उनकी बैटिंग भी तगड़ी है उनकी बॉलिंग भी अफगानिस्तान से बुरी नहीं है और लगता है कि आज वो स्पिन बॉलिंग के उपर रिलाइग करेंगे टीम स्पिनर्स को खिलाया जा सकता है और आज वो अगर कंडिशन्स आपको देती है जाजत और मौसम भी आपको पता है गरम होगा तो फिर उस सूरत में दे कैन गो वेद कुल्दी प्यादव एस वेल अक्षर पटेल एंड जदेजा और यह भी देखना पड़ेगा कि क्या वो जदेजा की जगा भी किसी और को ट्राइ करते हैं मतलब चहल इस और उनके पास मौजूद है पट इट वुड बी टू माचा इथिंक सो यह है कि दोनों टीमों का मुकाबला बहुत तकड़ा है लेकिन अगर आप बात करें स्टेटिस्टिकली तो इंडिया को एज हासल ह जोश और जजबे में अफगानी कम नहीं है मैच बहुत तकड़ा होने जा रहा है और मुझे ऐसा लगता है कि इंडिया जो है इस मैच को जीतने की ज्यादा फेवरेट है इंडिया के चांसे ज्यादा है बहुत बड़ा फरक नहीं है बट अगेन मैं कहता हूँ कि दिमाग क साथ दिमाग के साथ भी खेलना होगा और जान लड़ानी होगी अफगानिस्तान को देखते हैं कि आज अफगानिस्तान की टीम क्या वाकिए इस टी-20 वर्ल्ल कप में एक धमागा खेज आगाज कर सकती है या नहीं कर सकती इसके उपर हमें देखने की जरूरत है लेकिन पा अलग करके दिखाएं बाबा रियात को अजासे दीजिएगा अल्ला हापिस